हेलो गाइस हाई मेनी ड्यू चैनल में आप का स्वागत है और आप सब कैसे उन बहुत ही अच्छे होंगी और मैं आपको दिखाने जा रही हूँ आज मैं बना रही हूं और अरही जिसको पता बोलते हैं उसका मैं ये सबजी और ये तरवा बहुत ही सुन्दर बनता है और मु तो पीस के घुल लिएगा नहीं तो कि नियूम्बू भी में जब डालते हैं और इसमें मसाला जो घर माशाला मीट मसाला और बहुत ही अच्छा बनता है और यह मैंने सब डाल के यह से मिला लिए और अब मैं इसको बता रहे हूं इस तरह अच्छी तरह से मिला ले और इसके पत्ता को मैंने इस तरह से मैंने इसका बनाई बनाई हूं और आप इस तरह से देख सकते हैं बना रही हूं अभी मैं इसको आप सब को साथ सेयर कर रहे हैं कि आप भी बनाने का ट्रिक को अपनाए और अच्छा से बनाए और अच्छी तरह यह मार्केट में भी मिल जाता है बड़ी बड़ी सब्सक्राइब लेकि मेरे सब को अच्छा लगता है यह बला और इस तरह से मैंने इसको बेशन को लगा लिए और इस तरह से फोल्ड करेंगे कि ऐसे मुझे पहले बनाने नहीं आता था लेकिन मैं अपनी सासुमा से पहुत अच्छी तरह से सीखी हूं क्योंकि मुझे नहीं आता था बनाने तो मैंने धीरे धीरे इसको सीख ली इस तरह से फोल्ड करने का इस तरह से बहुत ही अच्छा फोल्ड हो चुका है और आप देख सकते हैं मैंने ये इसको फोल्ड कर दी और इसको मैं वैस कर अच्छा पानी कराही में डाल के इसको वालेंगे इसके राद काट काट के मैंने तरह से तावा पे ये सर्चो डाली और ये इसके वाला हुआ है काट के मैंने इसको फिर फडाई करती हूं तवे पे और मैंने इसको तवे पे फ्राई करके और इसके बाद इस तरह से काट के देखिए और इसके बाद तवा पे फ्राई करके नहीं तो कराही में कर भी सकते हैं और अच्छा तरह से आपको बताना होगा अख आक के बनाने का तरीका बता रही हूं और ऐस तरह से ट्राई करकर देखिए गया बहुत है टेश्टी और सुपर लगता है खाने में बहुत ही मजाता है मैं ऐसे भी खाली खाल रोटी के साथ भी खा सकती हो और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस तरह से मैंने आप सब को बता रहे हैं कि इसी मैंने इस इसी पर फड़ाई की हूँ वाली हूँ और ये हो गया तयार मेरा तरुआ और मैंने ये खाना संडे का दिन था मैंने इस तरह वाल कि मैंने ये पुलाओ और तरका भी बनाई रोटी के साथ और ये तरुआ भी बनाई हूँ और आप सब को कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताए धन्यवाद